अगर आपका डेटा hard disk से या तो फिर pendrive से या तो फिर मेमोरी कार्ड से या फिर एसडी कार्ड से जैसे भी अगर डिलीट हो गया या तो फिर वो फॉर्मेट हो गया है, तो इस वीडियो में मैं आपको लाइव फॉर्मेट करके फिर उसके बाद रिकवर करके दिखाने वाला हूँ। जनरली यहाँ पे दो प्रॉब्लम देखने के लिए मिलता है। अगर आप यूट्यूब पे सर्च करते हो कि डेटा रिकवर कैसे करें, तो लिटरली मैं वहाँ पे कोई भी सॉफ्टवेयर फ्री में नहीं बताया जाएगा, पूरा का पूरा पेड प्रमोशन रहता है, जो कि आपको एक दो फाइल रिकवर करके दिखा दिया जाएगा, एक दो एमबी का जो भी वो इमेज वगैरह रहेगा, और फिर आपको वो चीज़ परचेज करना पड़ेगा, जो कि कुछ सत्तर डॉलर या अस्सी डॉलर या तो फिर पैंतालीस डॉलर से ऊपर का रहता है। तो और दूसरा जो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ सॉफ्टवेयर, वो फ्री रहेगा हमेशा, आप चाहे अनलिमिटेड कितना भी जीबी का, 400 जीबी, 200 जीबी, 50 जीबी, जितना भी मन है उतना आप डेटा रिकवर कर सकते हो, वो भी फ्री का। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। हाँ, यहाँ पे एक दिक्कत आता है ना कि बहुत सारा बोलते हैं कि रिकवर करने के बाद हमारा जो डेटा है वो ओपन नहीं होता है, तो उसका भी मैं सॉल्यूशन इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो आप देख सकते हो। बाय। तो सबसे पहले हम यहाँ पे सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करना सीखते हैं कि हम उसे कहाँ से डाउनलोड करें फ्री ऑफ कॉस्ट में। तो सबसे पहले आपको क्रोम ओपन करना है एंड then यहाँ पे टाइप करना है आई केयर रिकवरी। आप यहाँ पे देख सकते हो आई केयर रिकवरी टाइप करना है। तो जैसे ही टाइप करोगे तो पहला ही आपके पास लिंक यहाँ पे आ जाएगा, आई केयर रिकवरी सौ percent free unlimited data recovery. तो देन इसको पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का पेज ओपन आएगा, ओपन होकर आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सारा का सारा फ्री में है। और देन अगर स्क्रॉल करके नीचे आते हो तो यूएसबी फ्लश या तो फिर एसडी कार्ड या तो फिर रॉ ड्राइव, जितने भी टाइप के डिलीट होते हैं वो सारा का सारा यहाँ पे बताया गया है। तो यहाँ पे रीड मोर करना है। रीड मोर करने के बाद कुछ इस तरीके के ऑप्शन आ जाएगा पेज ओपन होकर। तो यहाँ पर देख लो, सबसे अच्छी बात है कि यहाँ पे आई केयर data recovery सौ परसेंट फ्री, ये चलेगा विंडोज एलेवन में, टेन में, एट में, सेवन में, और फिर यहाँ से डाउनलोड हो जाएगा। अगर हम इसे नीचे आते हैं ना, तो खास बात यही है कि सारा का सारा जितने भी सॉफ्टवेयर होते हैं सारा में जैसा ही एक दो फोटो रिकवर होगा उसके बाद लाइसेंस मांगने लगता है, लेकिन इसको मैं नहीं है, देख सकते हो यहाँ पे, यहाँ पे बताया गया प्राइस, यहाँ पे फ्री फ्री दो गो फ्री है, उसके बाद है लग रहा है सत्तर डॉलर और यहाँ पे कुछ नब्बे डॉलर अप्रोक्स में, जो भी हो। तो यहाँ पे देख सकते हो फ्री वाला में भी, में भी दिया गया है नो लिमिट फ्री, कोई भी इसको में लिमिट नहीं है, पूरा का पूरा फ्री है। और यहाँ डाउनलोड करते हो तो वन जी बी फ्री दिया गया, और बाकी अगर चार्ज लगेगा तो लगेगा, बाकी सारा में फ्री है। फिर यहाँ पे कोड खोजेगा तो कोड फ्री में नहीं है। तो सिंपली आपको यहाँ पर से डाउनलोड कर लेना है या तो फिर ऊपर से ही डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड यहाँ पे क्लिक करने के बाद जैसे ही यहाँ पे कुछ चार से पाँच एम बी का फाइल है वो आसानी से डाउनलोड हो जाएगा। फिर इसको ओपन करना है जो भी फोल्डर में डाउनलोड हुआ है।
ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके का नज़र आएगा आई केयर फ्री। तो यहाँ पे राइट क्लिक करने के बाद इसको पहले एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा। ये देख सकते हो एक्सट्रैक्ट हेयर, तो मैं यहीं पे कर देता हूँ एक्सट्रैक्ट हेयर। इसका फाइल कहाँ गया, यहाँ पे सबसे नीचे में आ गया आई केयर फ्री। तो इसको ओपन करना है, देन इसको थोड़ा सा बड़ा करना है। बड़ा करने के बाद ये देख सकते हो चौथे नंबर पे आपको इस तरीके के कुछ दिख जाएगा आई केयर फ्री, जो कि बड़ा भी रहता है। यहाँ पे प्लस आइकन रहेगा, इसको पर इंस्टॉल नहीं करना इस सॉफ्टवेयर को, सिंपली राइट क्लिक करने के बाद रन एज एडमिनिस्ट्रेशन कर देना है। थोड़ा सा वेट करने के बाद कुछ इस तरीके का पेज नज़र आएगा आपके सामने, कुछ ऐसा ओपन हो जाएगा। इंस्टॉल नहीं करना है, डायरेक्ट ऑटोमेटिक ओपन हो जाएगा वहाँ पे राइट क्लिक करने के बाद। तो यहाँ पे आपको जाना है, क्या कर रहा है, डिलीट फाइल रिकवरी। डिलीट हुआ है तो इसको पे जाना है। अगर जो एडवांस फाइल रिकवरी करना है यानो यानी तो फिर अगर जो फॉर्मेट हुआ है तो फिर सेकेंड वाले ऑप्शन पे जाना है, क्लिक करना है उसके पे। तो सारा का सारा यहाँ पे देख सकते हो आपका जितने भी पार्टीशन है वो यहाँ पे आ। अभी मैं डी ड्राइव को रिकवर करके देखने वाला हूँ, क्योंकि डी ड्राइव में हमारा कुछ भी नहीं है। आप देख सकते हो कुछ भी नहीं है डी ड्राइव में। अब पता नहीं हमने कब कब इसको डिलीट किया है, नहीं किया है, बहुत दिन पहले का सारा का सारा डेटा है, तो मैंने उसको ही रिकवर करना है। अभी इसको मैं कुछ भी नहीं है, बहुत दिन से ये खाली पड़ा हुआ है, तो मैं इसको रिकवर करके देखता हूँ कि इसमें से क्या-क्या रिकवर होता है। डी ड्राइव में देख सकते हो। एंड देन इसको अब रिकवर करना है हमको। डी ड्राइव कहाँ गया, सी और डी ए वाला है, तो यहाँ पर फिर नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, इसको पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये स्कैनिंग होने लगेगा, तो ये आपको इंतज़ार कर लेना है जितना भी टाइम लगे। थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा क्योंकि फॉर्मेट वाला जब रिकवर होता है ना, तो पिछले आज तक जितना भी फाइल वगैरह डिलीट हुआ है सारा का सारा वो रिकवर करता है, सारा का सारा पार्टीशन जितने भी हुआ है। तो आप इंतज़ार कर। जैसे ही ये रिकवर हुआ तो देन यहाँ पे देख सकते हो कि इतना सारा पार्टीशन हमारे पास आ गया, जो कि बहुत ज़्यादा है। तो आप यहाँ पर ध्यान से अगर देखोगे ना तो सारा का सारा ग्रीन पार्टीशन है जितने भी है, सिर्फ वन वाले को छोड़कर सारा का सारा ब्लैक पार्टीशन है। तो हमें ब्लैक पार्टीशन को कभी भी टिक नहीं करना है, सिर्फ हमें ग्रीन पार्टीशन ऊपर में एक दिख रहा होगा ये चीज़। अभी मैंने ये देख सकते हो ये ग्रीन पार्टीशन है, यानी कि ये वाला अच्छा है, ठीक। अब यहाँ पे है एम एफ टी ओनली, तो इसको पर टिक नहीं करना है। देन ऐसे ही रखने के बाद इसको पे तीन ऑप्शन दिखता होगा, होम, बैक और नेक्स्ट, तो नेक्स्ट क्लिक कर देना है। ध्यान रखने वाली बात यही है कि आपको ग्रीन पार्टीशन ही सेलेक्ट करना है, देन आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद कुछ इस तरीके के यहाँ पे रेंडरिंग होने लगेगा जो भी, फिर इसके बाद फिर रिकवर होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अभी वो सारा फाइल आएगा। पहले वो जितने भी है एक दूसरे में मर्ज होकर एन टी एफ एस जो भी है वो सारा चीज़ मर्ज होकर आपके सामने टोटल फाइल दिखेगा। फिर वहाँ वहाँ पर से मैं आपको आगे ऑप्शन बताता हूँ। फिर ये आप देख सकते हो जैसे ही मैंने प्रोसेसिंग कंप्लीट हुआ तो यहाँ पे देख सकते हो कितना सारा फाइल यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। अगर मैं एक्चुअल में दिस पीसी में जाता हूँ, जो भी मैं ड्राइव को रिकवर किया, इस ड्राइव को, डी ड्राइव को, तो आप देख सकते हैं डी ड्राइव में कुछ भी नहीं है। और देन मैंने इसको सौ जी बी का ड्राइव था और मैं इसको मैं सोचा कि क्या क्या है, मैं इसको मैं रिकवर करके देखता हूँ। तो ये बहुत पहले हमने डिलीट किया था, जो सारा कुछ आया हुआ है, माई पाठशाला का असाइनमेंट है, N T P C P D F वगैरह सारा कुछ, रीजनिंग वगैरह। और मैं सबको अगर ओपन करके अगर आपको दिखाऊं, जैसे मैं यहाँ पे है, कोई अगर फ़ोटो वगैरह कहीं पे होगा तो मैं दिखाता हूँ। जैसे यहाँ पे इमेज है तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिखता है प्रीव्यू का, इसको यहाँ पे सेलेक्ट करना है, देन प्रीव्यू पे जाना है। तो दिखाते हैं, यहाँ पे देख सकते हो प्रीव्यू पे दिख रहा है। अगर हम दूसरा देखते हैं तो कोई भी डेटा यहाँ पे करप्ट नहीं है, आप देख सकते हो ये भी। और मैं दिखाता हूँ दूसरा, तो यहाँ पे ये भी आप देख सकते हो सारा का सारा है। अगर हमें कोई भी रिकवर करना है तो आप यहाँ से चूज कर लो कि पूरा हमको कौन-कौन सा चाहिए, जो जो भी फोल्डर आपको चाहिए वो यहाँ से टिक कर लेना है, ऐसे करके इधर ऐसे, जैसे हमको इतना चाहिए तो जो जो आपने सेलेक्ट किया उसका साइज कितना है, पच्चीस जी बी है। पच्चीस जी बी के बाद फिर इसको रिकवर पर टिक करना है और फिर ये पूछेगा कि कहाँ रिकवर करना है। तो मैं सिर्फ इसको रिकवर नहीं करूँगा, मैं तो बस ऐसे ही चेक कर रहा था। तो इसको डेस्कटॉप पे और फिर इसको ओके कर देता हूँ, देन रिकवर हो रहा है। जितना टाइम भी लगता है ना पच्चीस जी बी को ट्रांसफ़र होने में, उतना ही टाइम में रिकवर होने में, में भी लगेगा। तो आप देख लेना, बस ऐसा ही है। अगर कोई और टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो आप बता देना, मैं उसे अच्छे से बनाकर आपके सामने दे दूँगा।